दोस्तों studyiq के द्वारा फाइनली लॉन्च कर दिया गया है स्टॉक मार्केट पर जो बेसिक कोर्स होता है, जो फंडामेंटल्स होते हैं, स्क्रैच से आपको सब कुछ सिखाया जाएगा। 50 हाई क्वालिटी वीडियोस हम प्रोवाइड कर रहे हैं और इसके लिए आपको डायरेक्टली कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर जाना या फिर आप हमारे studyiq ऐप पर जा सकते हैं, वेबसाइट पर जा सकते हैं। और ध्यान रखिएगा वहां पर आपको जो कोड इस्तेमाल करना है अंकित 33, क्योंकि वहां पर आपको 33% का डायरेक्ट और मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और ध्यान रखिएगा इस कोर्स के माध्यम से जितने भी बेसिक्स हैं स्टॉक मार्केट के बारे में सब कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अंकित अग्रवाल और वापस से स्वागत है आप सभी का studyiq पर स्टॉक मार्केट के डिस्कशन के बारे में। और जैसा कि आपको पता होगा, आज सुबह से खबर चल रही है hero motocorp के बारे में। परिमल जी, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि हीरो होंडा स्प्लेंडर चलाया है बचपन में?
<laughs> हाँ, मेरे पास सीडी हंड्रेड होता था मेरे पिताजी के पास, तो वो चलाता था मैं। <laughs> मतलब सीखा है उस पे है मैंने <laughs> ड्राइव करना। <laughs>
क्योंकि हाँ, स्प्लेंडर में मुझे याद है मैंने भी बचपन में सीखा था, सेवेंथ एट्थ क्लास में था, लेके निकल गया था हल्का सा थोड़ा दूर पे आके, लेकिन पैर नहीं पहुंचता था, फिर भी गिरा दिया, आते आते लेके गिरा दिया था। <laughs> तो मुझे याद है हीरो होंडा स्प्लेंडर के बारे में, तो वही मैंने सोचा क्योंकि काफी मतलब बहुत फेमस था, like hero Honda Splendor, और इतने एड वगैरह आते थे क्रिकेट मैच वगैरह के बीच में।
right right
खैर जो भी है, आ, ये तो आप सब लोगों को पता ही होगा कि टू व्हीलर मैन्युफैक्चरिंग में हीरो होंडा का बड़ा नाम है, देश के अंदर सबसे लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, सिर्फ देश में ही नहीं पूरे विश्व भर में।
ट्रू, दुनिया में।
लेट मी टेल यू कि ये लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। और आज सुबह से ही करीब सात बजे एग्जैक्टली जो है, जो चेयरमैन है और जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं पवन मुंजाल हीरो होंडा के, उनके रेसिडेंस पर, उनके ऑफिसेस पर, इसके अलावा ट्वेंटी फाइव प्रीमाइसेस हीरो होंडा से रिलेटेड जो इनके सीनियर मैनेजमेंट है North India, all over, all across North India, चाहे गुरुग्राम हो, अलग-अलग जगह पर, वहां पर अचानक से रेड जो है किया गया है बाई आईटी इनकम टैक्स के द्वारा। और परिमल जी, आपको क्या पता है कोई इनसाइड स्टोरी कि कुछ एग्जैक्टली क्यों हो रहा है, क्यों हो रहा है ये?
सो आई थिंक मतलब बातें जो हो रही है, जो सूत्रों के हवाले से पता चला, ऐसा हम बोल सकते हैं कि वो ये है कि आ, कुछ टैक्स इवेजन की केसेस बन रही है, ऐसा कहना है, आ, मतलब, मतलब income tax department के लोगों की तरफ से।
हम्म, हम्म।
बट hero motocorp का जो स्टेटमेंट आया है, उन्होंने बोला है कि ये ऐसे ईयर एंड में ऐसी चीजें होती रहती है, so this is not nothing new. But जो अब तक सुना था मैंने, मतलब कुछ पुराने न्यूज रिपोर्ट्स देखने की कोशिश की, तो अगर होता है, मतलब ऐसा नहीं है कि फर्स्ट टाइम हो रहा है, होता है ये चीजें, बट नॉर्मली ऑफिस स्पेस पे होता है एंड किसी के घर पे ऐसी मतलब रेट्स नहीं होती।
हम्म, हम्म।
So that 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 something थोड़ा सा सरप्राइजिंग लगा था मुझे। और स्टॉक मार्केट में भी इमीडिएटली स्टॉक मार्केट में uh, जो स्टॉक है hero motocorp का उसने इनिशियली जब ये न्यूज आई तब निगेटिव रिएक्शन दिया था अराउंड चार परसेंट से गिर गया था। बट बाद में जब क्लैरिफिकेशंस आ रहे थे कंपनी की तरफ से सो हार्डली एक परसेंट फॉल बचा मतलब अल्टीमेटली तीन परसेंट रिकवर हो गया वो in a way from the low point जो टच किया था। सो, वही है। बट uh, नॉर्मली थोड़ा सा निगेटिव देखा जाता है। ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब I-T raids जीएसटी रिलेटेड कुछ इश्यूज मैनेजमेंट की तरफ से कुछ इश्यूज तो ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस के लिए अच्छा नहीं होता। तो नॉर्मल जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं स्पेसिफिकली फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स या फिर domestic institutional investors mutual funds insurance companies तो वो कॉर्पोरेट गवर्नेंस पे बहुत ज्यादा फोकस करते हैं। तो ये ऐसी चीजें होना नॉर्मली एक रेड फ्लैग रेज करता है। आई एम नॉट सजेस्टिंग कि नहीं नहीं उन्होंने कुछ किया ही होगा। So I think things will fall in धीरे धीरे पता चलेगा और चीजें हमें। बट uh, थोड़ा सा uh, मतलब रेड फ्लैग रेज हो जाता है एनालिसिस में ऐसी चीजें होती है तो।
राइट राइट स्टॉक मार्केट के बारे में मैं बताना भूल गया, जो लोग भी नए जुड़े हैं हम लोग के साथ, तो मैं आप सभी को बता दूं कि हम हमारा जो स्टॉक मार्केट का कोर्स है वो आपको study iq ऐप और वेबसाइट पर मिल जाएगा। स्क्रैच से जो भी कुछ आप सीखना चाहते हैं स्टॉक मार्केट के बारे में, बहुत ही अच्छे तरीके से 50 हाई क्वालिटी वीडियोस परिमल आड़े जी के द्वारा इसको बनाया गया है। You can check check it और वहां पर आप कोड भी इस्तेमाल कर सकते हैं अंकित 33 A N K I T 33, उसके माध्यम से आपको 33% का फ्लैट डिस्काउंट मिल जाएगा। तो हीरो होंडा के बारे में सर हम बात कर रहे थे, तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा और अपने व्यूअर्स को बताना चाहता हूँ कि इसकी शुरुआत कैसी हुई थी, क्योंकि अगेन हीरो अगर नाम जुड़ा हुआ है तो जो हीरो साइकिल आती थी, आज भी उसकी साइकिल आती है और उससे बड़ा नाम जुड़ा हुआ है। 1984 में इनफैक्ट इसकी शुरुआत की गई थी बृजमोहन लाल मुंजाल जी के द्वारा 1984 में, और ये ज्वाइंट वेंचर आया था बिटवीन हीरो साइकिल और जो होंडा ऑफ जापान है। ऑल्दो होंडा और हीरो में आपका सेपरेशन हो गया इन 2010, उसके बाद से हीरो अपना अलग ही कंपनी बनाकर चल रहा है। इनफैक्ट जब ये मोटरसाइकिल आई थी तो ये जिस चीज के लिए जानी जाती थी दैट इज फ्यूल इकोनॉमी, और उसका टैगलाइन भी ऐसा था that fill it, shut it and forget it. तो बनाकर ही ऐसा रखा था कि हमारा जाना ही सबसे लो कॉस्ट और बहुत ही अच्छा फ्यूल के माध्यम से। और फाइनली 2001 में जाके वर्ल्ड की सबसे लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग ये टू व्हीलर कंपनी बन गई, जो कि अपने आप में एक बड़ी बात थी कि भारत का कोई कंपनी जो है वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट बना रहा है।
राइट
एंड टिल डेट अगर आप देखिए तो 100 मिलियन से ज्यादा इन्होंने अपने जो यूनिट्स हैं उसको सेल किया हुआ है।
बेचे हुए राइट
राइट और डोमेस्टिक में शेयर आज भी करीब 50% के आसपास आपको देखने को मिलेगा, 50% से ज्यादा। इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन आप देख सकते हैं 60,000 करोड़ के आसपास है। और इसका प्रेजेंस मैं आपको बताऊं पूरे अक्रॉस ग्लोबली तो 40 कंट्रीज में देखने को मिलता है, across Asia, Africa, South America, Central America, और 6 जो वर्ल्ड लेवल के जो प्लांट्स हैं ना वो देखने को मिलते हैं। सॉरी 8 हैं टोटल, और 6 जिसमें कि भारत में है और एक बांग्लादेश में भी और एक कोलंबिया, कोलंबिया में भी है। तो वही जब हम बात कर रहे थे सर, इतनी बड़ी जो कंपनी है ये, इसके ऊपर रेड करना अगेन किस तरह से मतलब कि देखना चाहिए अगर सपोज कोई निवेश कर रखा है इसके अंदर, क्या उसको यहाँ से अभी बेच देना चाहिए शेयर, क्योंकि जानना चाहते होंगे कई लोग जिनके पास ये शेयर होगा, क्या करें उसको, उसको लेकर?
सी नॉर्मली uh, मतलब uh, अगर आप शेयर होल्डर हो तो ऐसा इमीडिएट रिएक्शन देना is will not be right, because company की तरफ से भी स्टेटमेंट्स आए और मार्केट ने उसको बहुत पॉजिटिवली लिया भी है स्टेटमेंट को, कंपनी ने जो स्टेटमेंट दिया है। So now the market will be watching development, जो भी डेवलपमेंट्स हो रहे हैं इसमें क्या क्या क्लैरिफिकेशंस आते हैं, income tax department की तरफ से क्या uh, और मतलब स्टेटमेंट्स आते हैं, क्या क्या उनको कुछ फाइंड आउट हुआ है, क्या क्या सही में टैक्स इवेजन हुआ है क्या, तो ये सारी चीजें अब देखने जैसी होगी।
right.
uh, तो थोड़ा स्क्रूटिनी ज्यादा रहेगा इन्वेस्टर्स का इस पर्टिकुलर कंपनी पे, बट इमीडिएटली सेल करना विल नॉट बी एडवाइजेबल अगर आप शेयर होल्डर हो तो। हाँ, बट यहाँ कहीं हम ऐसा नहीं बोल रहे कि जाके बाय करो, this is an opportunity, but अगर आप शेयर होल्डर हो, आपने कुछ सोच समझ के यहाँ पे अगर से इन्वेस्टमेंट्स किए होंगे तो वो फंडामेंटल्स मुझे लगता है एक न्यूज की वजह से चेंज नहीं हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
So you need to watch क्या होता है क्या नहीं होता है, डेवलपमेंट्स पे अच्छी तरीके से ट्रैक करना is very important now.
Right, तो अगर हम ऑटोमोबाइल की बात करें तो आपको क्या लगता है, लाइक अगर सपोज स्पेसिफिकली हीरो का ही अगर हम देखें तो फरवरी का मैं इसका कुछ आंकड़ा देख रहा था तो ट्वेंटी नाइन परसेंट का फॉल आया था इसके होलसेल बिजनेस में जो है।
Right.
फरवरी 2021 में इन्होंने करीब पांच लाख से ज्यादा यूनिट्स बेचे थे और इस बार इन्होंने करीब साढ़े तीन लाख यूनिट्स बेचे हैं। तो ये जो फॉल आ रहा है इसको देख के क्या लग रहा है आपको, क्योंकि अभी तो ग्रो होना चाहिए था, तो ये फॉल इतना बड़ा क्यों देखने को मिल रहा है और आगे क्या हो सकता है इधर?
So I think electric vehicle का जो चैलेंज है ना वो बहुत ही जबरदस्त तरीके से इन कंपनीज पे आ रहा है और इनकी दुविधा ये है कि जाए या ना जाए, इलेक्ट्रिक व्हीकल में एग्रेसिवली जाए या ना जाए। अब जैसे अगर फोर व्हीलर इंडस्ट्री की हम बात करते हैं तो जो टाटा मोटर्स और मारुति सुजुकी का अगर हम एग्जांपल लेते हैं तो टाटा मोटर्स ने एक एग्रेसिव कॉल ले लिया है, they are going very aggressive on electric vehicles, भले फिर वो मार्केटिंग हो या फिर इन्वेस्टमेंट्स करने हो, सब चीजें। Maruti Suzuki on the contrary 60% का मार्केट शेयर 45% पे नीचे आ गया है and they were very reluctant to go towards EV. अभी आपने देखा होगा कि अराउंड 10,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट उन्होंने प्लान किया है मारुति ने, गुजरात में वो प्लांट लगाने वाले हैं ईवी मैन्युफैक्चरिंग, ईवी के related and battery manufacturing. So ultimately उन्होंने वो कॉल लिया। तो अगर हम if we come back to Hero MotoCorp या फिर बजाज uh, जो टू व्हीलर में है, तो इनको ये समझ में नहीं आ रहा है कि जो बहुत ही बढ़िया कैश फ्लो चल रहा है और वो डेट फ्री बिजनेस है, कोई डेट नहीं है, कोई लोन नहीं है, मस्त कैश फ्लोज आ रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे कोई नया, कोई नई चीज आप करने जाओगे और वो चीज आपको एक डर हमेशा लगा रहता है कि अगर सक्सेसफुल नहीं होगा तो विल आई लूज समथिंग और will I lose big time. तो इसी दुविधा में मुझे लगता है ये दो कंपनीज है जिसमें hero motocorp भी है, but EV is going to be a reality. अगर हम बाहर जाते हैं तो आजकल इतनी ज्यादा वो ग्रीन नंबर प्लेट्स की गाड़ियां हमें दिख रही है, so it means the penetration is very high.
अब four wheeler versus two wheeler, मुझे ऐसा लगता है in next three to five years I think two wheeler industry में I will not be surprised, maybe मैं थोड़ा सा एग्रेसिव बोल रहा हूँ, बट अराउंड तीस से चालीस या इवन फिफ्टी परसेंट भी नए व्हीकल्स जो सेल होंगे ना वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगे, ऐसा मुझे लग रहा है। One of my friend was has bought that vehicle और वो बोल रहा था कि यार मुझे बीस पच्चीस रुपए में तीस चालीस किलोमीटर चल जाती है मेरी गाड़ी चार्जिंग पे। सो, आप समझ रहे हो कि इकोनॉमी कितनी जबरदस्त है उसके लिए यहाँ। सो आई थिंक ये पेनिट्रेशन जो रहेगा टू व्हीलर इंडस्ट्री में बहुत फास्ट रहेगा और मुझे ऐसा लगता है कि ये जो बड़ी कंपनीज हैं वो इतना ज्यादा एग्रेसिवली उस पर पुश नहीं कर रही है। They have the distribution network, but कहीं ना कहीं वो विल लैकिंग नजर आती है मुझे कि यार जाए या ना जाए। दो hero motocorp ने तो अथर नाम की जो कंपनी है उसमें इन्वेस्टमेंट्स किए हुए हैं and now it is one of the biggest investor in that company. तो अथर कंपनी के तरफ से वो पुश कर रहे हैं, बट मेन डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क जो है वो तो hero motocorp के पास है। तो अब अथर को आप लाओगे वहां पे, फिर वो एग्जिस्टिंग डिस्ट्रीब्यूटर्स कितना रेडी होंगे, क्योंकि वो सर्विसिंग रिलेटेड भी तो एक बिजनेस होता है साथ में, सेल्स एंड सर्विस वाला। तो ये बहुत सारी चीजें हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है वो एक एक्स्ट्रा पुश जो चाहिए ये बड़े प्लेयर से, ये लैक, लैकिंग है। और इसीलिए ये जो ओला इलेक्ट्रिक वगैरह ये जो आ रहे हैं, I think they are going to get good market share in electric vehicle business. That's what I feel.
Okay, okay, ठीक है। आई थिंक कि, आ, काफी अच्छा जानकारी आपने दिया है इसके बारे में, हीरो का जो भी एनालिसिस था। और अल्टीमेटली कहीं ना कहीं एक व्यूअर्स के सवाल में, आ, मन में ये भी सवाल हो सकता है कि अगर उनको ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में जाना है, क्योंकि सरकार की आपने देखा होगा कई सारे प्लान्स भी आ रहे हैं, जो पीएलआई स्कीम्स हैं वो भी इंक्लूड किया जा रहा है, तो आपके हिसाब से कौन से वो कुछ, अ, एक दो स्टॉक्स आप बता सकते हो क्या है कि जिसमें इन्वेस्टिंग के तौर पर जो है, अ, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के अंदर जा सकते हैं, अ, अगर किसी को करना हो?
सी, अब इन्वेस्टिंग में अगर आप देखोगे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में तो आ, वैसे देखा जाएगा तो they are very well placed. Bajaj भी बहुत बढ़िया प्लेस्ड है और hero motocorp भी बढ़िया प्लेस्ड है। प्रॉब्लम ये है कि सेल्स ग्रोथ जो है वो उसका बेस बहुत बड़ा है अभी टू व्हीलर इंडस्ट्री में, तो वहां से ग्रोथ जो होगी ना वो सिंगल डिजिट की ही ग्रोथ होने वाली है सेल्स पॉइंट ऑफ व्यू से। बट इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की जो ग्रोथ रहेगी वो एक्सपोनेंशियल रहेगी। एंड दैट्स वाई जब आप सौ रुपए का माल बेच रहे हो बट अभी भी आप नाइनटी, नाइनटी फाइव रुपीज का माल पुराना, मतलब, पुराने प्रोडक्ट बेच रहे हो और नए प्रोडक्ट्स आप सिर्फ पांच रुपए के बेच रहे हो, तो आपकी जो ग्रोथ रहेगी वो भले ही पांच का सात होगा, दस होगा, बट नाइन्टी फाइव जो आपका पुराना प्रोडक्ट है that is going to hamper your sales growth and profit growth. तो ये यहाँ पे ये दो कंपनीज नहीं कर रहे। सो, अब यहाँ आपको ऐसे कंपनीज देखने होंगे कि जिनका बेस यहाँ पे छोटा है but they are going aggressive on electric vehicle, जिसमें टीवीएस मोटर्स एक लगती है company which is going in right direction two wheeler industry में। बाकी लिस्टेड प्लेस में, स्पेस में मुझे ये दो कंपनीज, मतलब एक कंजर्वेटिव इन्वेस्टर के लिए शायद बजाज ऑटो और hero motocorp सही हो सकती है कंपनीज, बट एक ग्रोथ ओरिएंटेड एग्रेसिव इन्वेस्टर के लिए शायद कहीं ना कहीं ये दोनों कंपनीज एक ग्रोथ एंगल लैक करेंगे ऐसा मुझे लगता है।
हम्म।
सो टीवीएस मोटोकॉर्प पे नजर रखनी चाहिए, though it is not a direct advice to go and invest, but देखिए मतलब क्या क्या अपडेट्स आते हैं उनकी तरफ से, क्या क्या बोल रहा है management, are they implementing what they are saying, उनकी विजन क्या है, कितना मार्केट शेयर लेना चाहते हैं, are they going aggressive on electric vehicle plans, ये सारी चीजें देखना जरूरी है। वैसे I am very positive on Ola Electric, but it's not a listed company, unlisted company है, सो uh, नॉट मतलब कुछ फाइनेंशियल्स वगैरह अवेलेबल नहीं है मार्केट में ज्यादा, बट एक इंटरेस्टिंग प्ले है, वो उस पर नजर रखनी चाहिए। अगर आता है आईपीओ सो uh, सही रहेगा मतलब एनालाइज करने के लिए।
राइट राइट आई थिंक काफी एक बहुत अच्छे से आपने हर एक चीज जो एनालिसिस है, पूरा जो मार्केट है ऑटोमोबाइल का, टू व्हीलर का, आई थिंक व्यूअर्स को काफी पसंद आया होगा। आज के लिए आई थिंक इस पे एंड करते हैं सर, और फायदा ऐसे ही मिलता रहे एंड वापस से हम कोई ना कोई जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं स्टॉक मार्केट से रिलेटेड लेकर आते रहेंगे।
Right, definitely
So thank you very much Parimal sir, thank you.
definitely, thank you, thank you, thank you sir, thank you.